सिल्सिला पदलते रिष्टो का में मिष्टी रुहान के बड़ते प्यादे कहानी को काफे दिलचस बना दिया है अब एक तरफ रोहान मिष्टी की बेरुखी को समझ नहीं पा रहा तो वहीं मिष्टी दिन पे दिन रोहान की तरफ ही खिची चली जा रही है उधर रुहान की दोस्ती को देखकर परी को ऐसा लगने लगा है कि जिस तरह वो उसे पसंद करती है, रुहान भी उसे पसंद करता है लेकिन अब रिपोर्ट्स के मिली है कि शो में बहुत जल्द वो होगा जिसकी कल्पना आपने हमने किसी नहीं की थी दरसल रुहान मिष्टी को छोड़ परी से अपने प्यार का इधार करेगा जी हाँ सही सुना आपने, तो क्या वागई रुहान को मिष्टी से नहीं बलकि परी से प्यार होने लगेगा या फिर वो परी को मिष्टी समझ कर अपने दिल की बात कहेगा और क्या होगा जब मिश्टी को परी रुहान के इस I Love You Exchange का पता चलेगा चलिए जबरदस ट्विस्ट के बारे में आपको इस रिपोर्ट में डीटेल में बताते हैं दरिसल शो में ये देखने को मिल रहा है कि परी और रुहान काफी अच्छे दोस्त बन गए हैं और अब तो रुहान और परी प्रोफेशनली भी जुड़ गए हैं क्योंकि रुहान के कहने पर परी उसके नए फोटो शूट की मॉडल जो बन गई है अब रुहान ने तो एक दोस्त के नाते परी से मदद मागी लेकिन इस दोस्ती को प्यार समझ कर परी ने भी हामी भड़ दी लेकिन सुत्रों से ऐसी जानकारी मिली है कि आने माले एपिसोड में दिखाये जाएगा कि रुहान का ये प्रोजेक्ट काफी सक्सेस्फल होगा और फिर इसी खुशी में रुहान अपने दोस्तों को एक सक्सेस पार्टी देगा लेकिन यहां रुहान काफी ड्रेंग कर लेगा और फिर होगा वो जिसे किजी ने इमाजिन नहीं किया था रशी की हालत में दरसल रुहान परी को मिश्टी समझ कर उसे आई लव यू बोल देगा ऐसे में रुहान के मूँ से अपने लिए आई लवी सुनकर परी का क्या रियाक्शन होगा ये तो आप भली भाती समझ सकते हैं वह परी साथ में आसमान पर चड़ जाएगी क्योंकि वो तो पहले से ही रुहान को दिल दे बैठी है लेकिन ये आप और हम ही जानते हैं कि रुहान परी को अच्छा दोस्त मानता है मगर अब देखना होगा कि परी से किया ये लव कनफेशन रुहान के लिए कौन सी नई प्रॉब्लम लेकर आएगा क्योंकि भाई इतना तय है कि इस आई लव यू से गहरी कनफ्यूजन शुरू होगी तो देखते हैं कि परी का ये प्यार क्या उसके लिए ही बड़ी मुसीबत बनेगा क्योंकि रुहान उससे नहीं बलकि मिश्टी से प्यार जो करता है तो अब सिलसला में आगे क्या होगा ये देखने का तो हमें भी बेसबरी से इंतजार रहेगा शो के अपकमिंग एपिसोड को देखने के लिए आप कितने एक्साइटिट है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएए झाल